हलो है नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग आई होप आप सभी लोग बढ़ियाख होंगे और इसी उमीद के साथ आज का वीडियो शुरूब करते हैं देखें साथ अफरिका और इंडिया के बीच T20 सीरीज चल रही है इंडिया कर रही है साथ अफरिका का ट्यूर और जो पहला मैच हुआ वो तो भाई लाजवाब हुआ इंडिया ने बहुत अटेकिंग किर्केट खेली स्पेशली बात करें संजू सैंसन की तो बहुत बढ़ि लेकिन उनको खेलना शुरुआत से ही पड़ेगा तो अगर थोड़ी सी भी गलती करने के बारे में सोच रहे हो रिपीट मोड पे चलना है तो भाई एक बार वीडियो ठैर लो देखके जाना आराम से 18 से 19 मिनट का वीडियो होगा थोड़ा सा बैटर तरीके से समझाओगा पहला मैच संजू सैंसन के चलते उतना खास गया नहीं बट ये मैच बहुत अच्छा जाने वाला है प्रेडिक्शन आपको मैं दूँगा तो देखे बस अपना सपोर्ट जितना अच्छा सपोर्ट द वीडियोज आप सबसे पहले देख पाए चलिए शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे टेलिग्राम से नहीं जुड़े हैं तो जाके जुड़ जाएगा जो आप ये वीडियो देख रहे हैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा क्य यह वीडियो यह मैच होगा 10 तारीक को यह वीडियो शूट हो रहा है 9 तारीक को दो पहर में क्योंकि मैं रहूंगा ट्रेवल पे तो सेकंड ट्वेंटी मैच का वीडियो नहीं आप आप आएगा इसलिए आपको बोल रहा हूं डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलिग्राम जाके जूट जाओ जिसे की आने वाले वीडियो आप सबसे पहले देख पाओ सबसे पहले विंडियो बोले के बात कर लेते हैं जो भी है कैबरा या फिर गैबरेया यह जो भी है इसको मालना साउथ अफ्रिका में है यह जियॉड्स पार्क में यह मैच खिला जाएगा यह देखे 4 मैच खिले गए 2 बैटिंग फर्ष ने 2 चैजिंग ने scoring पैटर्न देखना एक के बार बार 1.500 से नीचे एक बार 1.50 एक 179 के बीच का और 124 का एवरज स्कोर है यार्ले के अगा हम लोग बात करते हैं इस venue की तो चार मैच में एक भी मैच में 190 प्लस की scoring नहीं यहां पर काफी टाइम से मैच नहीं खेला गया सबसे पहले तो यह चीज बता दू यहां पर कोई भी मैच खेला नहीं गया है तो सबसे बड़ी चीज यह होगी कि यह फ्रेश विकेट है लेकिन जब इसमें मैच चलते हैं तो यह थोड़ा सा है वो आप ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि बैटिंग साइट की तरफ ज़्यादा चलता है लेकिन काफी टाइम से मैच खेला नहीं गया है तो उस चीज को हम प्रॉपरली अभी मैं नहीं बता हूँगा लेकिन टेलिग्राम पे जब टोस हो जाएगी इसका जो पिछ रिपोर्ट आएगी एक्सपर्ट के माध्यम से वो मैं आपको जरूर शेयर करूँगा उस टाइम पता चलेगा कि क्या कुछ हो सकता है लेकिन अभी के लिए ये सरफेस पेसर्स के लिए बढ़िया है जिस तरीके के इस पे रिसेंट के जो मैचस हुए उनको लेके बात करा हूँ और वो मैचस आपको मैं दिखा भी देता हूँ ये देखेगा ये दो हजाट टेइस में कर पाया 10 विकेट गिरी टोटल पेसर्स को 9 स्पिनर्स को एक 2012 का मैच ये बहुत पुराना मैच है तो इसकी तरफ तो हमें नहीं चलना है लेकिन इन दोनों मैचस में देखना है एक तो स्पिनर्स स्पिनर्स को उतनी ज्यादा विकेट नहीं मिली दूसरी चैजिंग करने व बाकी जैसे ही टोस होने के पहले जो पिच रिपोर्ट आती है वो मैं आपको टेलिग्राम पे जरूर अपडेट करूंगा 26 विकेट पेसर्स को मिली है फर्स निंग्स में 13 सैकंड में 13 स्पिनर्स को 9 विकेट मिली है फर्स निंग्स में 4 ने प्लिण 2 पी पाचWhen पाच पौ ये चीज़े भी होती है, देखिए रंस भी आये हैं, लेकिन डॉमिनेशन भी आया है, तो सारी चीज़ी आई है, एक बैलेंस ट्रैक है, जहां पे अगर आपको बैक फुट पर लेके जाना है, आपको अच्छी लाइलंग पर गेंदवाजी करनी है, अगर आपको रंस करने है तो आपको थोड़ा सा विकेट पे टिकना पड़ेगा उसके बाद आप स्कोरिंग कर सकते हैं बाकी यहाँ पर 31 मैच खिलेगे 11 साउथ अफरिका ने 16 जिते हैं इंडिया ने head to head ये कल का मैच है ये इंडिया जिता यहाँ पर भी आप देखोगे तो ये मैच भी इंडिया ये T20 वर्ड कप का फाइनल है सैमसन का 107 सूरिया फ्लोप था तिलक परमा एवरस था आवेश खान दो विकेट चरक करवती और रवी बिश्मई को तीन-तीन विकेट मिली यहाँ देखोगे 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 तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन-तीन- ये है Seam Lane, Xerald, Koyadzi, Kesao, Miharuse, Nákda, Mojji, Pater. ये की Lack Spin करते हैं, Koyadzi, आप पुरपले में आता है, असके अलबा यांचन पुरपले में आता है और यहां पे Seam Lane, पी आता है. Death में आपको यांचन दीखेगा, और Koyadzi, आपको deaths में दीखेगा. विकेट किपिंग सेक्षिन से शुरू करते हैं मैं रियान एकलेटन की लास्ट मैच में स्टार्ट मिले और कंसिस्टेंसी भी अच्छी है हेट टो एड एक मैच में 21 रन वेन्यू पे खेले नहीं औरवल 9 में 25 कावरज हैं मैं लेके जाओंगा रियान को हेंरी क्लासेन हेंरी क्लासेन को भी स्टार्ट मिल गया था हेट टो एड ग्यारा में 28 कावरज वेन्यू पे एक में 7 औरवल 52 में 24 कावरज है क्लासेन को भी मेभी मैं रखूंगा अडेन मारकरम अडेन मारकरम का बल्ला देखिए recent में मेरे भाई बिलकुल भी नहीं चला है head to head 8 में 24 का अवरज venue पेक में 30 run overall 32 लेकिन आपको बता दूँ कि इस match में Markram और Ryan Rickleton Ryan Rickleton है इन दोनों में से आप देखना बड़ी innings आ सकती है दोनों भी perform कर सकते हैं लेकिन एक guaranteed आपको perform करता हुआ दिखेगा ट्रिस्टियन स्टर्ब्स की बात करते है recent number उतने अच्छा नहीं है head to head 9 में 16 का अवरज venue पेक में 14 औरो लिक 30 में 27 का अवरज है इसको भी लेके जाओंगा Miller की बात करते है numbers ठीक है head to head 22 में 49 का अवरज venue पे 3 में 28 का है औरो लिक 15 में 33 का मैं बोलूँगा अगर पहले बैटिंग करती है ले सकते हो या फिर दिखे मैं इन चारों में से किसी को ड्रॉप करना चाहता नहीं हूँ वैसे लिकिन अगर डैविड मीलर को लेना पड़ेगा तो फिर एक को ड्रॉप करके जाना पड़ेगा और उनमें से फिर मैं यार स्टाइटरिस टेनिस टब्स वो हो सकता है मारको यांसन बैटिंग ब्लस बोलिंग आपके लिए दोलू है हैट टो एट चार में 4 विकेट वेन्यू पे एक में औरोल 13 में 13 लेके जाना है पैटरिक कुरूगर ज्यादा गेंदबाजी किये नहीं थी ओवर कटे थे एक मैच में एक विकेट इंडिया की अगेंस्ट है वेन्यू पे खेले नहीं औरोल 7 में 8 है फिलाल मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा बालिंग साड में जाओगे सेम एंडिले का है एक ही मैच खेले हैं 0 विकेट है यहाँ पे 3-4 विकेट आईए लेकिन उतना एक्स्पिरियंस नहीं है पहला T20 मैच था जराज कोट जिया में प्लेयर रहेंगे बैस्ट कैप्टन भी बन सकते हैं लास्ट मैच में मेरे वाइस कैप्टन थे हैट वैड दो में छे वेन्यू पे एक में 3 औरोल 7 में 11 केशो महराज के भी देखी एक विकेट निकाला था लेकिन उतनी विकेट नहीं आती है बल्क में हैट वैड बारा में 13 वेन्यू पे निकेले औरोल 35 में 35 पैटर को भी यार मैंने फालती में रख लिया था एक विकेट थी 3 औरोल डाले थे हैट वैड एक में एक वेन्यू पे निकेले औरोल 5 और 5 तो यहां से जेराल्ड कोईट जिया एक इंपोर्टेंट प्लेयर है बाकी यांसन हो गए एक और अगर आप केशो महराज को रखना चाहो तो रख सकते हैं क्योंकि आप देखोगी केशो महराज ने चार ओवर डाले हैं बागी क्रूगर के ओवर कटे पैटर के भी ओवर कटे थे कौन कहां के इंदबाजी करता यह मैंने आपको बता दिया बैंक से देखे रिजा हेंड्रिक्स की तो शायद जगह नहीं बनेगी बाकी बाटमेन आज सकता है और बाटमेन को खेलना चाहिए था मुझे नहीं पता बाटमेन क्यों नहीं खेद रहा इंडिया में अभिषेक सर्मा, संजु सैमसन, सूरिया, तिलक वर्मा, हार्दिक पंडिया रिंकु सिंग, अक्सर पटेल, वरुन चकवरती, आवेश खान, रवी विष्णवी और अर्षदीव सिंग अर्षदीव सिंग पवर्पले में आते हैं, वरुन चकवरती छटा ओर डाल सकता है, लास्ट मैच की तरह है मुझके लाएश खान आते हैं, मेन पांच प्लेयर है, हार्दिक पंडिया है लास्ट ओवर में अक्सर पटेल के ओवर्स कटे थे, और मुझके लगता है, आवेश और अक्सर में से ही ओवर कटेंगे बैडिंग साइड, संजू सैमसन, देखे, एक सो साथ की, यहाँ 111, 200 आ चुके हैं, हैट्टो एड़ेक में साथ है, औरो 33 में 22 का, अब देखे लास्ट मैस के दोरान विमा ने आपको एक चीज़ बोली थी, मारको यांसन प्रॉब्लम कर सकते हैं, कोट्जिया भी कर सकते हैं, बट बढ़िया खेले संजू सैमसन, बट रिपीट चीज़े नहीं होती है, बार बाद, आपको जीरो से स्टार्ट करना है, तो मैं आपको य तिलक पर्मा 33, 36, 44 ठीक है, हैट टो एर तीन में 20 का अवरज, वेन्यू पे एक में 29 है, ओर रोल 16 में 33 का अवरज है, रिंकू सिंग, रिकू सी का बला नहीं चला रिसेंट में, लेकिन ज्यादा बैटिंग भी नहीं आती है, हैट टो एर तीन में 46 का अवरज, वेन्यू पे वो जिंबाबे में 100 आया था, उसके अलावाद 63, 64 ठन बनाए है, नोग दो सिंग्स में, हैट टो एर तेरा में 9 विकेट, 30 का अवरज, और एक सो पांच में 27 का अवरज, अक्सर पतेल, लास्ट में उतना खास रहा नहीं, हैट टो एर तेरा में 7 विकेट, वेन्यू पे नह मैं शायर अक्सर पतेल को अगयर अपनी टीम में ट्राइक करूँगा, वरुन चकरवर्ती की बात कर लेते हैं, लास्ट में तीन विकेट निकाली बाई, तीन यहाँ है, दो यहाँ है, दो बहुत अच्छी गेंद बाजी है, एक मैच में तीन विकेट साउथ अफरिका है, अवरुल दस में दस है, बात करूँगा, किसको लेना है, आवेश खान के भी रिसेंड में अच्छो नंबर्स है, हैट टुएड छे में अच्छे वेन्यू पे निखेले, अवरुल तेश में 25, विश्णोई ने भी अच्छी गेंद बाजी की है, हैट टुएड एक में तीन रखूँगा, अलांकि गेंद बाजी वरुन चक्रवरती अच्छी करते हैं, लेकिन रवी विश्णोई मुझे थोड़ा सा अटेकिंग फिल्डर भी है, कैचिंग पोजिशन में भी रहते, तो इसलिए मैं रवी विश्णोई और अर्षदीब को रखूँगा, लेकिन अग कोई बड़े मैच अप है नहीं यहां पर देखने लाइक की, यहां पर हार्दिक पंडिया को अच्छा खेले हैं कलासे हैं, लेकिन दो बार विकेट है, उसके लाए वरुन चक्रवरती ने लास्ट मैट में आउट किया है, यह डैविड मिलर चार बार हार्दिक पंडिया न नहीं है, इंट्रेस्टिंग नहीं है, क्यों हार्दिक पंडिया वर्शज डेवेड मिलर वो थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग है, बाकी नहीं है, तीन दिखाता हूँ आपको, देखे, कलासेन, लेकलेटन, सुरिया, अडेनवार कराम, स्टब्स है, हार्दिक पंडिया एज अक्सर पटेल, मारको यानसन, अभी से एक शर्मा, कर्षदीव सिंग और जराल कोड़िया एज वाइस कैबर, अब यहाँ पे एक प्लेयर रवी बिश्नोई को आप एड़ कर सकते हो, वो किसकी जगह करोगे, दो प्लेयर का नाम मैं लूँगा, अभी से एक शर्मा की जगह या फिर अक्सर पटेल की जगह, इन दोनों में से किसी की जगह आप एड़ कर सकते हो, रवी बिश्नोई को लेकिन फिलाहाल मैंने ये टीम बनाई है, इसके साथ कॉंटेर्ट जोइन कीजिए, कोई भी चैन्जस होंगे, वो टेलिग्राम पे अपडेट कर दिये जाएंगे तैंक यू सो मच पर वाचिंग इस तूडियो में नेक्स तूडियो में